अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. कुछ न्यू Tips and Tricks आज की वीडियो में भी आपके साथ शेयर की जाएंगी जो कि यकीनन आपके बहुत काम आने वाली हैं। तो चलिए आज की पहली टिप की तरफ चलते हैं जो कि हमारी इस तरह की प्रोडक्ट्स को लेके है। ये स्किन केयर की प्रोडक्ट्स हों या क्लीनिंग स्टफ़ हो, इस तरह की बॉटल्स ट्रांसपेरेंट चूँकि नहीं होती तो अंदर से नज़र नहीं आता हमें कि इसके अंदर कितना प्रोडक्ट अभी बाकी है, ताकि हम उस हिसाब से न्यू परचेज़ कर सकें। अब इनको वॉच करने के लिए, देखने के लिए कि इसके अंदर कितना प्रोडक्ट है, आप बहुत इजी सी ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल की लाइट ऑन करें, इस टॉर्च के ऊपर आपने इस प्रोडक्ट को जो भी आप देखना चाहते हैं अंदर से कि कितना इसके अंदर है उसके ऊपर रख दें। ये मैं आपको सामने से दिखाती हूँ, ये उतनी जगह रोशन हो जाएगी और प्रोडक्ट इसके अंदर से नज़र आने लग जाएगी कि इसके अंदर कितनी प्रोडक्ट है। इसी तरह से ये मैंने एक क्लीनर इसके ऊपर रखा है, यहाँ से ये आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर से नज़र आ रहा है कि इतना प्रोडक्ट इसके अंदर अभी बाकी है। तो अगर इसके बगैर मैं मोबाइल से हटा के आपको दिखाती हूँ, ये बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है कि इसके अंदर कितना है। इसके ऊपर एक मोटा पेपर लगा हुआ है जिसकी वजह से हम इसको देख नहीं सकते। तो टॉर्च के ऊपर रखने से ये बहुत ही क्लियरली नज़र आ जाता है कि इसके अंदर कितना स्टफ़ है। इसी तरह से अगर ट्रांसपेरेंट भी हो तो इसके ऊपर कुछ ऐसा पेपर लगा होता है कि हम देख नहीं सकते। इसको भी अगर इसके ऊपर रखेंगे तो ये अंदर से क्लियर नज़र आना शुरू हो जाएगा। ये हम देख सकते हैं अब टॉर्च के ऊपर रखने से कि इसके अंदर कितना मटेरियल अभी बाकी है। तो इस तरह से आप भी चेक कर सकते हैं। दूसरी टिप जो है वो चने और दालों को लेके है। जब हमने इनको बॉयल करना होता है कुछ देर पहले हम इनको भिगो देते हैं। तो यहाँ पे जब भी आप भिगोएँ, इसके लिए ट्रिक है कि हमेशा गर्म पानी में इसको भिगोएँ और इसके ऊपर लिड लगा के इसको एयर टाइट कर दें। अब गर्म पानी की स्टीम के साथ ये काफ़ी हद तक पहले ही गल जाएगा। अब ये तीन घंटे के बाद मैंने चेक करना है। यहाँ पे मैंने दाल भिगोई हुई है, मैं चने भी इसी तरह से भिगोती हूँ। तीन घंटे के बाद अब आप देख सकते हैं कि ये तकरीबन सेवेंटी परसेंट तक इधर ही गल चुकी है। बहुत थोड़े टाइम के लिए आपको इसको कुक करना पड़ेगा, गैस की भी बचत होगी और आपके वक्त की भी बचत होगी। ये आप देख सकते हैं ये स्टीम से ही काफ़ी हद तक गल गई है। जितना पानी इसके अंदर डाला था और गर्म पानी इसने सोख भी कर लिया और गल भी गई। अब जो तीसरी टिप है वो हमारे खाने बनते हैं तो इनकी स्मेल पूरे घर में फैल जाती है।
खानों को।
ऑल्दो कि ये स्मेल बहुत ही अच्छी और नाइस होती है, लेकिन कभी गेस्ट बैठे होते हैं तो हम नहीं चाहते कि ये स्मेल पूरे घर में फैले। तो इसके लिए मैं तो अक्सर इसके साथ कैंडल जला के रखती हूँ, जिसकी वजह से कैंडल जो है वो सारी जो स्मेल होती है वो अब्जॉर्ब कर लेती है और पूरे घर में ये खुशबू नहीं फैलती। खुशबू वाली कैंडल भी आप जला सकते हैं और सादा कैंडल भी। तो कैंडल को लॉन्ग लास्टिंग करने के लिए, ज़्यादा देर तक जलाने के लिए एक ट्रिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ। कैंडल चाहे खुशबू वाली हो या सादा, आप लाइट के जाने पे कैंडल जलाएं, उसके लिए आपने थोड़ा सा ऑयल लेना है। कैंडल लंबी वाली भी पे भी ये ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं या किसी भी शेप में हो आप उसके लिए ये ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा सरसों का ऑयल भी ले सकते हैं या कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं। मैं अपनी हथेली पे चंद कतरे ऑयल लूँगी और इन कैंडल्स के ऊपर अच्छी तरह से लगा दूँगी। ये देखिए इस तरह से। इस तरह से अगर ये कैंडल आपकी 20 मिनट जलती है तो ये 40 मिनट तक जलेगी। आप ये ट्रिक ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा। आपके वक्त की भी बचत, के पैसों की भी बचत हो जाएगी और ये कैंडल्स आपको बार बार ख़रीद के नहीं लानी पड़ेंगी, इन्हीं को आप ज़्यादा देर तक चला सकते हैं। ये मैंने कुछ अर्सा यूज़ की हुई हैं, कुछ टाइम चलाई हैं। अगर आप नई ही कैंडल जब यूज़ करने लगें तो उसके ऊपर इस तरह से ऑयल अप्लाई कर लें और फिर उसको चलाएं तो ये ज़्यादा लंबा अरसा तक चलेगी। यकीनन ये टिप भी आपको पसंद आएगी। तो आज की चौथी टिप की तरफ चलते हैं जो कि शूज़ को लेके है। हमारे कुछ शूज़ ऐसे होते हैं जिनके ये तलवे काफ़ी हार्ड होते हैं, तो हमें नरम चाहिए होता है जिसके कि ये हमारे पाँव उसकी वजह से तंग ना हो, हमने ज़्यादा देर तक उन जूतों को पहनना होता है। तो अगर हार्ड तलवे पे पहनेंगे तो हमारे पाँव नीचे से दर्द करने लग जाते हैं। इसके लिए ये बबल रैप आमतौर पर हर घर में आता है, कोई ना कोई चीज़ इसमें लपेटी हुई होती है, तो हमने इसको यूज़ कर लेना है। बबल की वजह से ये काफ़ी सॉफ्ट होता है और इसको मैं जूते के साइज़ का इस तरह से कट कर लेती हूँ। आप अपने ट्रेनर्स, जॉगर्स, किसी भी शूज़ के लिए ये ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं। जिसका भी नीचे से सोल हार्ड हो आप उसको इस तरह से सॉफ्ट कर सकते हैं। आप ये डबल भी यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से मैं काट रही हूँ इसको, जैसे हमने ये लाइन ड्रॉ की है उसी हिसाब से इस तरह से काट लेना है सीज़र के साथ और इसको हम इसके अंदर इस तरह से रख देंगे। अब जब भी ये शूज़ पहनेंगे तो ये हमारे पाँव को तंग नहीं करेगा, इसका सोल जो है वो फ्लेक्सिबल ही लगेगा। बबल्स के ऊपर जब हमारा पाँव आएगा तो ये नीचे से जितना भी हार्ड है वो सारी जो उसकी सख्ती है वो बबल्स जो हैं वो बियर कर लेंगे। तो आज की पांचवीं टिप की तरफ चलते हैं। छुरियाँ, नाइफ़ सब घर में यूज़, घरों में और किचन में यूज़ होते हैं और मुसलसल इस्तेमाल की वजह से हमें बार बार इनको तेज़ करवाना पड़ता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप घर में ही इनको तेज़ कर लें तो ये मैंने चाय वाली छलनी ली है। आप कोई पुरानी छलनी भी इसके लिए रख सकते हैं, लेकिन जो आप रूटीन में यूज़ करते हैं उसके साथ भी आप ये ट्रिक अप्लाई कर सकते हैं। एक से डेढ़ मिनट आपने इसके ऊपर इस तरह से इसको चलाना है, ये देखिए साइड से, और ये बहुत ही अच्छी सी एक से डेढ़ मिनट में नाइफ़ जो है वो शार्प हो जाएगी। जितनी भी छुरियाँ आप यूज़ करते हैं रूटीन में, एक ही दफ़ा जब आप ये बर्तन वॉश कर रहे होते हैं उसमें छुरियाँ भी होती हैं, ये स्टेनर भी होती है, तो वॉश करने के दौरान ही आप ये वाली ट्रिक अप्लाई करके इनको शार्प कर सकते हैं, जिससे आपकी टेंशन जो है वो खासी कम हो जाएगी, वक्त की भी बचत होगी और कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। नेक्स्ट टिप जो है वो स्पॉन्ज को लेके है। इसका एक बहुत ही डिफरेंट सा यूज़ मैं आपको बताने वाली हूँ। इसको आप नाइफ़ के साथ या कटर के साथ सेंटर से इस तरह से कट कर लें। आप बड़ा स्पॉन्ज भी ले सकते हैं और ये छोटा भी ले सकते हैं। इसको मैं मनी सेव करने के लिए यूज़ कर सकती हूँ। ये इस तरह से अगर इसके अंदर आप बड़ा कट लगाएंगे तो आप अपने पैसे जो हैं वो इसके अंदर सेव करके रख सकते हैं। इनकी छोटी सी तह बना लें और फिर इसके अंदर आप इस तरह से रख दें और ये जिस भी जगह पड़े रहेंगे आपके पैसे सेव होंगे, दिखने में नज़र भी नहीं आ रहे हैं और सिर्फ आप जानते हैं कि आपने अपनी मनी को कहाँ पे हाइड किया हुआ है। और इसको जहाँ मर्ज़ी रखें, जितना मर्ज़ी हिलाएँ जिलाएँ, ये अंदर से नहीं गिरेंगे। ये देखिए, इसको आप कहीं भी अपने स्टोर में साइड पे रख सकते हैं। तो आज की सातवीं टिप की तरफ चलते हैं जो कि टी बैग्स को लेके है। इनके मुख्तलिफ़ यूज़ मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। तो आज का जो यूज़ है वो बहुत ही बेहतरीन है। हमारी फ्रिज में से अक्सर स्मेल आने लग जाती है फ्रूट्स की, वेजिटेबल्स की, या कोई खाना अगर खुला पड़ा रह गया है तो उसके लिए आप सिंपली ये टी बैग यूज़ कर सकते हैं। जस्ट आपने एक टी बैग उठाना है और इसको आप अपनी फ्रिज में किसी भी जगह पे रख सकते हैं। ये सारी की सारी स्मेल जो है वो अब्जॉर्ब कर लेगा और फ्रिज में जितनी भी बैड स्मेल है, जो मुख्तलिफ़ खुशबुएँ मिक्स हो चुकी होती हैं खानों की, वो सारी की सारी जो हैं वो इसके अंदर आ जाएंगी। ये आप दो से तीन दिन तक इसी तरह साइड पे कहीं रख दें। दो से तीन दिन के बाद आप इसको चेंज भी कर सकते हैं। अगर आपने और खुशबू वाली चीज़ें रखी हैं तो अदरवाइज़ इसी तरह से आप की स्मेल ख़त्म हो जाएगी फ्रिज की और इसको रहने दें, निकाल के साइड पे कर दें। यकीनन आज की Tips and Tricks आपको पसंद आई होंगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।